हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? क्या आप भी कॉकरोचों से परेशान हो? आपके घर में छोटे छोटे इधर उधर cockroach बहुत सारे हो गए हैं तो ये वीडियो एंड तक जरूर देखिए। कुछ ऐसे आपको मैं टिप्स बताऊंगी जो gharelu nuskhe होंगे, जिससे कि आपके घर के सारे cockroach बिल्कुल खत्म ही हो जाएंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो यहाँ पे देखिए हमारे घर के दीवारों पे आपको छोटे-छोटे अगर डॉट दिख रहे हैं इस तरीके से, तो ये होते हैं cockroach के अंडे। हम नीचे वाला हिस्सा तो साफ करते हैं पर ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं देते, फिर इसी से वो जो आबादी है उनकी वो बढ़ जाती है। अगर अभी बहुत ज़्यादा cockroach नहीं है तो एक दो cockroach भी अगर दिखाई देना तो तुरंत इलाज कीजिए, क्योंकि इनकी जो आबादी है बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने लगती है। अगर दिन में अगर आपको cockroach नहीं दिखाई देना तो रात में क्या कीजिए, सोने से पहले आधा घंटा लाइट बंद करके एक बार अचानक किचन में जाके लाइट ऑन कर दीजिए, तो आपको पूरी कॉलोनी दिखेगी कॉकरोचों की, क्योंकि वो अंधेरे में पूरा बाहर आ जाते हैं। तो इनसे घर में बहुत सारी बीमारियां बढ़ती है और बहुत ज़्यादा हम परेशान भी हो जाते हैं। तो इसके लिए एक घरेलू नुस्खा पहला जो है उसके लिए हमें थोड़ा सा पानी चाहिए। बिल्कुल चार पाँच चम्मच इतना पानी लिया है मैंने, और इसमें मैंने लिया है थोड़ा सा आधा नींबू। बस नींबू निचोड़ना है, बिल्कुल छोटा सा नींबू था तो आधा मैंने लिया है। तो इस तरीके से हम इसका पूरा रस जो है ना इसमें अच्छे से घोल देंगे। देखिए cockroach एक ऐसी चीज़ है कि बहुत ज़्यादा देखने पे भी घिन आती है और इससे बीमारियां भी बहुत ज़्यादा फैलती। घर में बूढ़े बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, तो ये इलाज तो हमें ज़रूर करने चाहिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने खाने वाला सोडा लिया है और बिल्कुल आधा चम्मच इतना खाने वाला सोडा इसमें हमें डालना है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे तो देखिए बिल्कुल एक रिएक्शन बन जाता है इसमें। और ये जो हम सॉल्यूशन बना रहे हैं ना, इससे आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। मैंने खुद यूज़ किया है, उसके बाद ही आपके साथ इसे शेयर किया है। तो इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा वॉशिंग पाउडर, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये जो सॉल्यूशन बना रहे हैं ना, ये हम दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ना इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। पहला जो तरीका है वो है, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कॉटन ले लिया है। तो इस तरीके का छोटा एक कॉटन ले लीजिए और इसके छोटे-छोटे गोले बना लीजिए कुछ इस तरीके से। जैसे कि मैंने कहा, कोई भी इलाज करने से पहले आप घर की अच्छे से सफाई कर लीजिए, जिससे कि इनके जो अंडे हैं इधर उधर कोने में कहीं दिखाई दे रहे हैं वो सारे के सारे निकाल दीजिए, जिससे ये बढ़ेंगे नहीं और ज़्यादा। और थोड़े बहुत जो बच्चे cockroach होंगे ना, जो हम इलाज कर रहे हैं वो सारे के सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमें ये जो कॉटन के गोले ना इस पानी में भिगो के लेने हैं कुछ इस तरीके से। और ये जो गोले हैं ना हम बना रहे, बहुत ज़्यादा काम करेंगे। जहाँ भी आप इसे रखोगे ना वहाँ से बिल्कुल cockroach गायब हो जाएंगे, एक भी cockroach वहाँ पे आपको नज़र नहीं आएगा।
अगर आपको ये कॉटन के छोटे छोटे गोले नहीं बनाने तो आप क्या कीजिए, जो हमने सॉल्यूशन बनाया है वो स्प्रे बॉटल में भरिए और जहां आपको cockroach दिखाई देते हैं वहां पे स्प्रे कीजिए, तो वहां से बिल्कुल cockroach हट ही जाएंगे। तो हमारे जो गैस का चूल्हा होता है ना, उसके नीचे बहुत ज़्यादा cockroach इकट्ठा होते हैं क्योंकि खाने पीने की चीज़ें गिरती रहती है, तो वहाँ भी, भी इसे ज़रूर डालें। और गैस सिलेंडर के आजू बाजू में या फिर घर में किसी भी कोने में आप इसे रख दोगे ना, वहाँ पे cockroach आपको एक भी दिखाई नहीं देगा। बहुत ज़्यादा असरदार ये तरीका है, ज़रूर ट्राई कीजिए। इसमें जो हमने चीज़ें मिक्स की ना, इसकी जो स्मेल बन रही है ये cockroach को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती है और cockroach वहाँ से बिल्कुल दूर भाग जाते हैं। पहले साफ सफाई करना तो ज़रूरी है, उसके बाद ये इलाज ज़रूर कीजिए। तो हमारे घर में अगर कुछ ऐसा इलाका है जहाँ पे हम कार्डबोर्ड रखते हैं या फिर कुछ स्टोरेज करके सामान, तो वहां पे तो इसे जरूर करें क्योंकि वहां से ही निकल के पूरे घर में cockroach फैलते रहते हैं। cockroach भगाने का एक दूसरा तरीका है जो कि बहुत ज्यादा यूजफुल है और साथ ही में ये बहुत आसान भी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने कटोरी ली है, उसमें हमें डालना है गेहूं का आटा। थोड़ा ज़्यादा भी बना के रखोगे ना तो भी कोई दिक्कत नहीं, या फिर आपके घर में बहुत ज़्यादा cockroach हो गए हैं तो आप ज़्यादा भी आटा ले सकते हो। और यहाँ पे हमें लेना है थोड़ा सा खाने वाला सोडा। लगभग यहाँ पे मैंने आधा चम्मच के करीब खाने वाला सोडा लिया है। और यहाँ पे हमें लहसुन चाहिए जो कि मैंने बस दो कलियाँ ली है, ज़्यादा नहीं लेना है। अगर छोटी कलियाँ है तो तीन चार ले सकते हो, बस थोड़ी बड़ी थी इसलिए मैंने दो ली है। और हमें क्या करना है, इसे कद्दूकस करना है। चाहो तो आप कूट के भी इसे यूज़ कर सकते हो। मैंने इसका ऊपर का हिस्सा नहीं निकाला है क्योंकि ना छिलके ये आराम से निकल जाते हैं जब भी हम इसे इस तरीके से कद्दूकस करते हैं। तो अंदर वाला हिस्सा बस हमें चाहिए तो वो तो हमें आसानी से मिल रहा है, तो छीलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही आसान तरीका है और बिल्कुल दो तीन मिनट में बन जाता है। और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए आजकल ना बहुत ज़्यादा cockroach की समस्या है ना वो बढ़ती जा रही है, क्योंकि क्या होता है कुछ कुछ चीज़ें हम खाने पीने की खुली छोड़ते हैं, कभी कभार गलती से कुछ खुला छूटता है, वहाँ पे cockroach पूरा जमा हो जाते हैं। ज़्यादातर आप रात के टाइम देखोगे ना हमारे फर्श पे भी इधर उधर आपको cockroach नजर आएंगे। तो इस तरीके के अगर cockroach रहेंगे तो और ज़्यादा वो बढ़ते रहेंगे बढ़ते रहेंगे और इससे बहुत ज़्यादा बीमारियां फैलती है। तो इसे टाइम पे ही ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके के छोटे मोटे इलाज करके भी इनको भगाया जा सकता है। तो यहाँ पे मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से गूंदना स्टार्ट किया है। देखिए ज़्यादा पतला नहीं करना है, बस हम जैसे रोटियों के लिए आटा बनाते हैं ना वैसा हमें यहाँ पे चाहिए। आप अगर चैनल पे नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ऐसी यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाते रहती हूँ। और बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि एक बार तो cockroach चले गए आपने बताए हुए तरीके से, पर फिर से cockroach आ गए हैं तो उसका क्या इलाज किया जाए। एक बार cockroach चले जाने के बाद फिर से अगर होते ना, उसका एक ही रीजन होता है कि आपके घर में कहीं ना कहीं उनके अंडे छूट गए थे, तो उसी की वजह से cockroach दोबारा हो जाते हैं। तो इस बात का जरूर ध्यान रखें। कभी-कभी हमारी जो टाइल्स होती है ना उसमें थोड़ा सा गैप हो जाता है, तो वहां पे भी cockroach बहुत ज्यादा हो जाते हैं। जहां भी आपको थोड़ा सा गैप दिखे ना वहां पे जरूर cockroach होंगे और उनके अंडे भी होंगे, तो वहां पे तो ये आपको जरूर लगाना है। तो यहाँ पे देखिए एक छोटे-छोटे गोले मैंने बना लिए हैं। अब हम इसे यूज करेंगे हमारे किचन में ज्यादातर और जैसे कि हमारे जो गैस स्टोव होती है उसके नीचे वाले हिस्से में ज़्यादा cockroach होते हैं तो वहाँ पे भी आप रख सकते हो, या फिर जैसे वॉश बेसिन में या फिर सिंक में आपने देखा होगा रात के टाइम में वहाँ से ही ज़्यादा cockroach हमारे घर में आते हैं, तो रात के टाइम इसे ज़रूर वहाँ पे डालें। और आपके घर में कहीं भी कार्डबोर्ड रखे हो तो वहाँ पे तो इसे ज़रूर डालना है, क्योंकि ना कार्डबोर्ड की जो सीलन हो जाती ना, नमी सी हो जाती, वहाँ पे ये ज़्यादा हो जाते हैं। तो जूते जहाँ रखते हो वहाँ पे भी आप इसे डाल सकते हो, ज़रूर ये सारी जगहों पे डालिए, या फिर और कहीं आपके घर में जगह हो जहाँ पे आपको cockroach दिखाई देते हैं वहाँ पे भी इसे ज़रूर डालें, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलता है। बस एक बार करना है, या फिर आपके घर में बहुत ज़्यादा cockroach है तो दो तीन बार वीक में कर दीजिए तो आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया एक वीडियो लेके आऊँ। तो चलिए फिर मिलते हैं।